Hello students, hello friends, welcome to our channel. Hope you are doing well. So today's topic is Naresh Chandra Committee 2002. Naresh Chandra committee was one of the high level committee. एक तरह की high level committee थी जो कि बनाई गई ताकि वो इश्यूज़ रिजॉल्व कर सके। अब कैसे इश्यूज़ की हमें अपने ऑर्गेनाइजेशन में अगर हमें corporate governance को अप्लाई करना है तो उसको अप्लाई करने में क्या-क्या इश्यूज़, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही थी, कैसे अप्लाई कर सकते थे, इन सब प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने के लिए कमेटी को बनाया गया था। और ये कमेटी बनी हमारी और इन्होंने वेरियस रिकमेंडेशंस दी ऑन ट्वेंटियथ अगस्त 2002। तो क्या-क्या रिकमेंडेशंस थी, लेट्स स्टडी। फर्स्ट आपके पास डिस्क्लोजर ऑफ contingent लायबिलिटी। अब contingent लायबिलिटी का मतलब तो हमें पता है कि ऐसे लायबिलिटीज़ जो हमारे फ्यूचर में कभी भी अकर हो सकती है। तो हमें कंपनी को, हमारी कंपनी को अगर हमें कोई, अ, लगता है कि contingent लायबिलिटीज़ अराइज हो सकती है, उस चीज़ का पूरा प्रॉपरली डिस्क्लोजर करना। Management should provide all the material information about the contingent liabilities, और ये मेंशन करने के साथ साथ कि ऑडिटर का व्यू क्या है इन, इसके ऊपर, ये भी प्रोवाइड करना उनकी ड्यूटी थी। नेक्स्ट, हमारी कंपनी के सीईओ, सीएफओ, मतलब लिस्टेड कंपनी के सीईओ या सीएफओ को ये सर्टिफिकेट इशू करना कि हम लोगों ने जो भी, अ, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है, जो भी डाटा प्रोवाइड किया है, जो भी हम लोगों ने हमारी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, बैलेंस शीट है, जैसे प्रॉफिट एंड लॉस है, कैश फ्लो स्टेटमेंट है, वो प्रॉपरली हम लोगों ने डिस्क्लोज़ किया है। अ, जो भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है वो ट्रू और फेयर है और according to the accounting standards हैं। हम लोगों ने सारे के सारे अकाउंटिंग के स्टैंडर्ड्स को फॉलो करते हुए ही ये चीज़ बनाई है और ये चीज़ प्रोवाइड की है। Next, internal control. Internal control effective होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर एक ऑर्गेनाइजेशन को स्मूथली रन करना है तो। तो हमारा इफेक्टिव इंटरनल कंट्रोल हो, इसीलिए भी वेरियस Recommendation दी। उन्होंने बताया कि audit committee इन केस कोई प्रॉब्लम होती है इंटरनल हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, हम अपने ऑडिटर को बताएं, audit committee को बताएं, ताकि हम वो, अ, इश्यूज़ को रिजॉल्व कर सकें और दोबारा से ऑर्गेनाइजेशन में, अ, स्मूथनेस ला सकें। Next, these statement do not contain any material और अनट्रू स्टेटमेंट। उन्होंने बताया कि ये जो स्टेटमेंट्स है इसमें कुछ भी अनट्रू स्टेटमेंट नहीं है, कुछ भी ओमिट नहीं किया गया, कुछ भी छुपाया नहीं गया। तो ये सर्टिफिकेट इशू करना चाहिए हमारे सीईओ, सीएफओ को, हमारी contingent लायबिलिटीज़ के बारे में बताना चाहिए और इंटरनल कंट्रोल स्मूथली मेंटेन हो, इस चीज़ में ध्यान रखना चाहिए। ये एक, अ, रिकमेंडेशंस हमारी बताई गई थी। Next, independence of audit committee की हमारी जो audit committee, अब audit committee की बात, रेम्यूनरेशन कमेटी की बात हमारी ऑलमोस्ट हर, अ, कमेटी के अंडर की गई है। तो audit committee उन्होंने बताया कि वो हमारे इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि उनके ऊपर किसी का प्रेशर हो या किसी के अंडर वो काम करे, मतलब किसी के डर से काम नहीं करे, वो इंडिपेंडेंट होने चाहिए ताकि वो अपना काम बहुत अच्छे से कर सके। According to legal provisions, independent director and N X D means non executive directors are exempted from criminal and civil liabilities. कुछ क्रिमिनल कुछ सिविल लाइबिलिटीज़ की आ, के अंदर ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स, ये हमारे नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स नहीं आते, मतलब इनको कुछ एग्जाम्पशंस दी गई है। और सेबी ने बोला कि ये कुछ एग्जाम्पशंस, ये कुछ जो हमें ऑप्शंस दिए गए हैं नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स को और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को, ये प्रॉपरली डिस्क्लोज करना चाहिए कि क्या क्या एग्जाम्पशंस प्रोवाइड हैं। Next, independent director should periodically review the legal compliances, कि हमारे जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स हैं उनको टाइम टू टाइम हमारे लीगल कंप्लाइंसेस रिपोर्ट्स को रिव्यू करना चाहिए, पीरियोडिकली चेक करना चाहिए कि अकाउंट्स में कोई ना कोई गड़बड़ी तो नहीं है, कुछ ना कुछ छुपाया तो नहीं जा रहा, कुछ प्रॉब्लम्स तो नहीं हो रही ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो टाइम टू टाइम इस चीज़ को चेक करना चाहिए कि अगर इनके इस प्रॉब्लम आ रही है तो वहीं के वहीं हम उस चीज़ को रिजॉल्व कर सकें। Next, by chance any proceeding अगर हमारी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के खिलाफ हो जाती है, मान लो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ने कुछ गलती की तो उनके खिलाफ कोई ना कोई स्टेप लिया गया, तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ये कह के नहीं बच सकता कि मुझे तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में पता ही नहीं था, मुझे ये चीज़ पता ही नहीं था कि इसके खिलाफ भी पनिशमेंट होती है या कुछ भी। तो उन्होंने यही बोला कि they are not allowed to defence on the ground that independent director was unaware of his responsibility, कि वो इस ये कह के बच नहीं सकते कि वो उन्हें तो इस रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में पता ही नहीं था। तो ये थी आपकी कुछ recommendations under Naresh Chandra committee. Hope you like it. Please like, share and subscribe my channel. Thank you and have a nice day.